हलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चैनल आज देखे फ्रेंट्स मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खोब सूर ओल इन ब्लॉज को बॉडर लेकर आए इस बॉडर को आप बेबी फ्रॉग कार्डीगन किसी भी भी मेंसन कर सकते हैं तो इसको बनाने के लिए देखे फ्रेंट्स रखने उतना रखे दो फंदे एक्षा लेना है यहां पर देखिये मैंने टोटल डेढ़ सो फंदे लिए हैं क्योंकि मुझे बनाना सूर करते हैं इसके लिए देखे हमने फंदे डालने के बाद फ्रेंट्स आप लोग एक सलाई की निटिंग कर लेनी है उल्टे उल्टे की यह देखिए अब हमने डिजाइन बनाना सुरू करना है तो सबसे पहले देखिए हम उल्टा उल्टा डिजाइन हमारा बनेगा सीधे की साइड से भी उल्टा उल्टा बिनेंगे और पीछे की साइड तो दस फंदा हम उल्टा बुनेंगे साधा देखिए आठ नो दस दस फंदा बुनने के बाद तीन फंदे का एक करेंगे दस फंदा बुनने के बाद तीन फंदे का एक करेंगे देखे तीन फंदे को यानि एक साथ बना देंगे तीन फंदे को एक बना एक बनाने के बाद फिर हम दस फंदा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस फंदा बुना, अब देखिए ये कैसे बन रहा है, पहले हम दस फंदा बुने, तीन का एक की अफिर दस फंदा बुने, फिर अब देखिए क्या हमने करेंगे, यहापे हमारी दो जाली बनेगी, तो देखिए एक फंदा हम ऐसे बुने आगे से लेके फिर फंदा हमारा पीछे रहाएगा बनाएंगे उल्टा यानि दो जाली यहां पर बना दिए आप देखे फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस फंदा बना लिया अब हम फिर यहां पर तीन का एक करेंगे उसके बाद फिर हम दस फंदा बनाएंगे फिर हम दस फंदा बनाएंगे फिर हम दस फंदा बने अब यहां पर दो जाली बनेगा उन हमारे साइड रहेगा फंदे को हम सीधा बनेंगे एक जाली बना फिर उन पीछे रहेगा फंदे को हम उल्टा बनेंगे दो जाली बना यान ऐसे ही रिपिटेशन होगा पूरे ये हमारी सलाई कम्प्लीट होगी देखे फ्रांट्स हमने ये पूरी रो ऐसे ही बना कर कम्प्लीट कर ली है अब पीछे की साइड से भी हमने सारे फंदे को उल्टा उल्टा बना कर कम्प्लीट करना है एक भी फंदे हमने skip नहीं करने हैं सारे फंदे को हम उल्टा-उल्टा बना कर complete करते हैं फिर आगे की side आते हैं देखे friends हम आगे की side आगे हैं पीछे की side से बन कर complete किया है आगे की side से देखिए फिर हमने वही करना है एक चीज और फ्रेंट अब आगे की साइड से एक दो फंदे कम जादा होंगे वो अपने हिसाब से आपने अरजेस्ट करना है इधर भी आपको कभी-कभी दूसरे तीसरे सलाई में कम हो जाएंगे इधर भी कम जादा होगा तो आपने देखिए पीछे की साइड से हम बुनते हैं जब हमारे हाँ पर हम देखेंगे कम हो जाएगा तो हम फंदे को घटाएंगे नहीं जो हम तीन फंदे का एक कर रहे हैं तो एक बार हम नहीं करेंगे तो देखिए अभी तो यहाँ पर कम होगा होगा इस्टार्टिंग में हमने आपे 10 फंदे भुने थे तो 1 2 3 4 पूँछ देखिए 2 2 4 2 6 2 8 9 पंदे हम पे टोटल है यह देखिए जो हमने 3 का ये किया था ये देखिए एकदम पता चल रहा है हमने इसको 3 का एक किया हुआ है तो ये और साइड साइड के फंदे दो फंदे ये सा पता चलता है देखिए फ्रंट्स ये एक दम पता चल रहा है तो इन तीनों को एक करेंगे अब हमारा यहां पर नौ फंदा है तो एक फंदा हमारा यहां पर कम हो गया तो उसका कोई इसू नहीं है आप जब भी आएंगे तो अपने आप पर जिस्ट कर लेंगे आप और अब के हमारे 10-10 फंदे का गैप होगा गैळा 10-10 फंदे का हम गैप करेंगे अरो आप देखे फ्रेंट्स यहां पर हमने दस फंदा बना लिया है तो यहां पर दस फंदे बनाने के बाद देखें यहां पर हमारा यह जाली आ गया है तो जाली के उपर जाली हमने बनानी है हम ऐसा तो देखें उन हमारा इसी साइड है यहां पर हमारी जाली बनेगी उन इस और यहीं रिपीटेशन बार बार हमने करना है दस फंदे बनाने के बाद तीन फंदे को एक करेंगे तीन फंदे का फिर दस फंदा बनाएंगे फिर हम जाली बनाएंगे दो आप देखिए फ्रेंट्स यहाँ पे फिर हमारा यह देखिए एकदम पता चल रहा है कि हमने हाँ पे तीन फंदे का एक किया हुआ है तो इन तीनों को हम साथ भूनेंगे देखिए ये तीन फंदे का एक है साइट का फंदा लेंगे साइट का तो इन तीनों को एक साथ भूनेंगे ये देखिए तीन फंदे का एक कर दिये अब देखिए दस फंदे हम फिर भूनें तो यही हमने बार बार रिपीट करना है सिर्फ साइट साइट के फंदे एक ज़्यादा कम होगा तो उसका कोई सुने अब अपने हिसाब से आप करें देखे फ्रेंट्स यह हमारी डिजाइन कुछ ऐसे बन के आ रहे हैं जाली के ऊपर जाली और यहां पर देखे जिग जैग के बॉडर पूरा बन कर आएगा तो अभी क्लियर नहीं हो रहा है फ्रेंट्स यह देखे पूरा बनने के बाद बहुत ही प्यार है यह डिजाइन लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले थैंक यू